लो दोस्तो फास्तन फंटा के इस चैनल पर आप सबीका स्वागा था रो आज हम देखेंगे SD TV हमने पिछले वीडियो में एक डिस्कास के था डिजिटर टेलिविजिन के बारे में आज देखेंगे उसी का एक टाइप SD TV जिसका फूर्फाम होता है High Definition Television चीक है और इसके कुछ फीचर्स हो जाते हैं वो फीचर्स देखना बहुत ज़रूरी है क्योंकि यह बहुत इंपोर्टेंट हो जाते हैं अभी देखो इसका पिक्चर क्वालिटी बहुत अच्छा होता है 35 mm मूवी इस डिस्टर टोल्वी साउंड के साथ होता है और 5.1 स्रॉंडड़्स फॉर्मेट होता है जैसे मालों की 5.1 का मतलब क्या होता यहां एक एक यहां पर स्क्रीन दिया हुआ है यह हमारे sound speaker हो जाते हैं और यह हमारा एक woofer हो जाता है यहां पर audience होता है इसी को हम लोग 5.100 sound format बोला जाता है अगर यहां पर resolution की बात करें तो 1080p होता है 1080i 720p और जो resolution होता है उसको measure कैसे करते है pixel per frame में measure किया जाता है और I और P जो यहां पर लिखा दिख रहा है इसको हम लोग बोलते है progressive and interference अब इसके पाद हमारा transmission take place at 2.07 MP per frame यह देखें मेगापिक्सल per frame में हमारा transmitter होता है HDTV का spectra ratio, क्या समझते है जैसे मालोगी screen जो होता है उसको screen का size depends करता है इस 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 बड़ा हो जाता है और viewer का experience बहुत बढ़ी होता है और एक और important point आ जाता है यहां पर फाइल format और उसके comparison standard होते हो उसको हम लोग HDTV का impact 2 होता है हम इसके बारे में एक और वीडियो बनाने वाले हैं उसका impact 2 impact 4 के बारे में अब इसके notation के बारे में जाला देख लेते है नोटेशन कैसे दिया जाता है यह प्रोटकास सिस्टम का जैसे एक होता है इसके तीन चीजों को हमेंसा ध्यान में रखना पड़ेगा जैसे मालों कि frame size scanning system and frame rate यह तीन चीजों को ध्यान में रखना पड़ता है इसके notation के लिए जैसे अब frame size किसे बोलते है number of horizontal pixel into number of vertical pixel ठीक है और scanning system की से बोलते है progressive P and interlaced I जो कि हमने उपर भी अभी भी discuss किया है अब frame rate की से बोलते है video frame transmitted receive per second इसी को हम बोलते है frame rate बोलते है अगर एक example से हम आपको समझाने की कोशिश करते है तो यहां देखिए यहां 920 into 1080 P 25 अब 920 19 20 into 1080 क्या हो गया हमारा यह frame size हो गया ठीक है और P ह यह हमारा frame rate हो गया यहने कि हमारा तीनों consider होगा इसमें ऐसे होता है हमारा notation किसके notation HDTV की notation अब हम देखते है HDTV transmission के कितने type होते है HDTV transmission के दो type होते है Mac HDTV technology and advanced HDTV technology अब इसके देखे इसके भी तीन category बाते गया है जैसे terrestrial satellite and cable इस बात को ध्यान में रहे किए terrestrial satellite and cable अब सेम technology के लिए भी तीन category बाते गए है terrestrial satellite and cable अब यहां पर जो नीचे दिख रहा है आपको यह सभी standard है अगर terrestrial के लिए जो standard हम use करेंगे जो standard हम use करने वाले है वह TAC होगा तो उसके आगे T आ जाता है क्योंकि यह terrestrial के लिए use हो रहा है वही टेलाइट के लिए use हो रहा है वही stator light के लिए use हो रहा है तो नाम से में रहेंगे और उसके आगे में सिर्फ S लग जाता है क्योंकि वह cable के लिए use हो रहा होता अब अब ATAC का full form देख लेते हैं, Advanced Television System Committee, DVV का Digital Video Broadcast, जो कि मैरे पिछले वीडियो में भी इसके बारे में बहुत जाला जिक्र किया था, और ISDV का full form Integrated Service Digital Broadcast, यह बहुत ही important हो जाता है, आप इसको ध्यान से रखिए, अब देखते हैं, इसके transmission और reception कैसे होते हैं हमारे HDTV के, इस अब यह दोस्तों देखिए, यहां पर आपको दिख रहा होगा, HD Mac Transmitter, जो कि हम लोग आज Mac Technology के बारे में बात करेंगे, Multiple Analog Component, Mac का full form हो जाता है, अब यहां पर क्या होता है, यहां पर पूर ब्लॉग डागराम दिये गाए हैं, इसमें कैसे कैसे होता है, जैसे मानलोग कि यहां HD वीडियो होता है, वह हम camera के थुरू HD वीडियो लेते हैं, और उसके बाद इसको हम लोग time compression के लिए send कर देते हैं, और यहां जो audio data signal होता है, वह हम microphone के दोरह input लेते हैं, उसके बाद A to D conversion करते हैं, और उसको प्राफ उसको compress करते हैं, A to D conversion मैंने पिछले वीडियो मे Mux को दे देते हैं, Mux का क्या काम होता है, कि यहां पर पिछले वीडियो में मैंने बताया था, कि जो भी signal होता है, different signal उसको एक signal में convert करता है, अब यहां पर देखें, जो time compressed जो video signal होगे, उसको modulating signal में convert होके, यहां पर Mux को मिलता है, और Mux क्या करता है, सभी signal को लेके एक signal बनाता है, ठीक है, और उसको broadcasting के लिए, यानि कि उसको transmit करने के लिए तयार करता है, जिसे FM modulator यहां पर मिला, और यह क्या होगा कि इसे uplink किया जाता है, जो यहां पर देख रहे है, डिस्ट एंटीना के थुरू, उसके बाद यह satellite के थुरू uplink कर दिया जाता है, transmit कर दिया अगर cable TV के थुरू broadcast हो रहा है, तो इसको digital में convert करने के लिए, जो भी signal आता है, digital में convert करने के लिए, या फिर उसको compress करने के लिए, इसको use किया जाता है, ठीक है, तो ऐसे करके हमारा, जो भी हमारा signal हुआ, SD TV transmitter के थुरू, यह सभी हमारा signal यहां से transmit हो जाते है, अब हम इसरे antenna से, receiver antenna से हम इसको क्या करेंगे, capture करेंगे, अब जो यहां पर receive होगा, वो क्या हो जाएगा, FM demodulator के पास आएगा, demodulate करेगा, जो भी FM modulator signal था, उसके बाद cable TV में भी सेम हो ऐसा ही होगा, जो AMVSB demodulator के पास, जो receive करके signal को यहां send किया जाता है, इसके बाद ही क्या क लिए send किया जाता है, इसमें क्या होता है, जो digital converter में जो चेंग मिन हो जाता है, जो की decoder था, यहीं पर चेंग करके, उसको अडियो प्रोसेसिंग कर थे, यहां पर जो भी noise होगे उसको सब को remove करते, original sound हमको loud screen से सुनाया जाता है, उसके बाद हमने video processing unit होता है, इसमें हमारे वीडियो की processing होती है जो भी यहां से video signal आते है जो अनालोग में convert होके उसके process करके इसमें भी जो noise होते है उसको हटाई जाता है उसके बाद क्या नैजेशन होता है और सारे के सारे noise जो होते है उसको हटा दिया जाता है फिर उसके बाद हमें जो receiver होता है वहाँ पर original sound और picture quality के साथ हमें मिल जाता है उसके बाद हम लोग उसको देख पाते हैं तो सारे के सारे यही प्रोसेस होते है हमारे जो HDTV transmitter और receiver होता है तो इस चीजों को ध्यान में रखिए और ऐसे ही explain करते हैं अपने आपको marks बहुत अच्छे मिल लाएंगे अब यहां पर देख लेते हैं HDTV के कुछ specification and features है उसको देखना बहुत जरूगी है जैसे यह देख लिए कि पहला आता है resolution HDTV के resolution यहां 1080p और 720 और 1080i होता है P का मतलब हो जाता है इसका वीडियो कनेक्शन होता है इसमें वीडियो कनेक्शन टीक है ऑटो ब्राइटनेस कंट्रोल इसमें ऑटो ब्राइटनेस कंट्रोल होता है जो को हम खुछ से अड्जस करने के जरूत नहीं है automatic volume leveling होता है जो भी हो तो उक्व वनव टीवी चैनेट न hai अग्वेल से यी तो ग्रकाटिवी ना कर सकते है व्यगाम होता है युद्ट लाऍधा में तो उसके लिए oh को मेह युटा जाता है बड़ चा तर अधर में घृंबियो क से चांग कयं कर अबें मीडियो इन्ट उसमें चाह संपते है इसके बाद रिफ्रेश रेट is LCD TV जो रिफ्रेश रेट होता है ना LCD TV में सेम और से 120 हर्ज 240 हर्ज होता है पहले क्या होता था जो एनालोग TV होते थे उसमें रिफ्रेश रेश बहुत ही कम होता था 60 के लगवग में होता था अब टाइप ऑफ डिस्प्लेय यहां पे LCD प्लाजम यह बहुत इंपोटेंट जो कि पांच लिफ्रेश से ज्यादा होता है और साउंड क्वालिटी डिजिटल डॉल भी होता है एसी 3 होता है ठीक है अब यह सभी स्पेसिफिकेशन होगा है दोस्तों यह चीजों को आप ध्यान में रखिए अगर आप इस चीजों को ध्यान में हैं एप्टिट्यूट के लिए बहुत सारे वीडियो तो उनको बहुत फायदा हो सकता है दोस्तों अपने भाई को भी सेयर करो जो चोटे हैं आपसे जुनियर से आपके उसमें सेयर करो उस पे बहुत सारे M3 के वी वीडियो आने वाले हैं M1, M2 सभी के वीडियो आने वाल